किस प्रकार से किस प्रकार से आप इसी भी राशी में और उसके नक्षतर को आप जानेंगे किसी भी राशी और उसके नक्षतर को आप कैसे जानेंगे यह बात मैंने तल आपको बताई थी राशी में उसकी नक्षतर होती है नक्षतर का स्वामी होता है तो यहां पर अगर माल तरा अगर राशी इस वी ग्रह की राशी अगर राशी है नित्र राशी और फ्रैंड है तो ऐसे स्थिती के ग्रह होगा वेरिवूड को अच्षी स्थिती में होगा अगर वाशी फ्रैंड है लेकिन नक्षट एनेमी हो गया शत्रू तो यहाँ पर क्या हो जाएगा खिसको प्राइटी देनी है तो यहाँ पर यहाँ पर पूर कंडिशन में आ जाएगी बहुत अच्छी कंडिशन में नहीं होगे अब अगर राशी एनेमी है और नक्षत्र फ्रेंड है तो यह बुड कंडिशन बट नॉट बहुत अच्छी तो नहीं है लेकिन फिर भी अच्छी है यह बहुत अच्छी है यह खराब कंडिशन है यह अच्छी कंडिशन है यह बहुत सारे रूल में से एक रूल है कि इसी से नहीं और भी चीज़ों से देखा जाएगा लेकिन पहले इतना तो हम लोग समझे लें और राशी एनेमी है और नक्षत्र की स्वामीदी एनेमी होगा यह बहुत खराब कंडिशन होगी यह बहुत हो सकती है श्यम की राशी हो सकती है यह संभी हो सकते शीए है और यह मतलब क्या हो जाएगा एनेमी यसाद्रू वाल राशी तीक यह नीच की राशी भी ओ सकती कोई बाल करेंगे तो ये एक और चार्ट आपनोड कर लिए राशी मित्र राशी है नक्षत्र भी मित्र का है तो ग्रह की बहुत अच्छी इस्तिती होगी राशी दोस्त की है मित्र की है नक्षत्र शत्रू का है तो खराब क्योंकि नक्षत्र को अमेशा प्राइटी देनी है राशी जो है शत्रू की है, नक्षत्र दोस्त का है, और व सी कंडिशन है, क्योंकि नक्षत्र को प्राइटी देनी है. दोनों ही शत्रू हो गए, उस ग्रह की, जिस ग्रह की बात हो रही है, यह बहुत खराब कंडिशन है. कि कैसे निकालना है वो मैंने आपको बता दिया ज़तल इसकी आजी ज़र समस्ते हैं कि इभूब करिया समने निश्यत तिथी यानि डेट पर निश्यत समय पर यानि ताइम और निश्यत इस्थान पर यानि प्लेस इसी निश्यत तिथी निश्यत समय और निश्यत इस्थान पर पूर्व दिशा पूर्व दिशा में में उदित होने वाली राशी पूर्व दित होने वाली राशी पूर्व दित होने वाली राशी को लगन कहा जाता है इसी निश्यत किती निश्यत समय और निश्यत इस्थान पर पूर्व दिशा में उदित होने वाली राशी को लगन कहा जाता है अब यह तो आपको पता ही है ज्रह प्रवश घंटे के अंदर बारा की बारा राशिया उसके लगन में आ सकती है तो एक दिन में पूरी की पूरी बारा राशियों की लग न बन सकती है कैसे क्या कह रहे हैं यहां समझे आप पहले यह पूर्शन आप देख रहे हैं यह पूर्शन जिसको आप बोलते हैं यही है लगन यही नवर यहां लिखा होगा अब यहां को इसी की होगी यह क्या है यही है पूर्शन इस्थ पीस यह का मतलब क्या हुआ विद्द सम्झाब आप फूर्शन कूरण अंदेवाले कौन शी दिशा होगी ईभ जर्स यह सब्सक्राइब अ कि दिशा हो अलोघ आ नोर्थ wasabout Cat कि Safe Alpha जाएगा और यहां जो नंबर लिखा रहेगा वही लब्न होगा अब इस पर डिपेंड करेगा इन तीन बातों पर डिपेंड करेगा जैसे आपने माल लिया कि सवेरे आठ वजे यहां पे दो नंबर लिखा है तो कौन सी राशी हो गई दो नंबर में कौन सी लगन हो गई लगन कौन सी हो गई दो नंबर है तो ब्रशव टॉरस तॉरस हो गई यहां पे दो नंबर है तो टॉरस अब क्यों आपको यह पता चल ज यह दो नंबर है तो बागी की गिंति आप खुदी कर लेंगे कैसे हम लोग एंटी क्लॉक वाई उमें चलते तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ज्यारा बारा एक इसकी जिन्ति आप खुदी कर लेंगे यहां के आपको यहां पर कौन सा नेंबर है उसके बाद आप खुदी बना लेंगे अब तो देखे बात और बताएं कि यह जो हमारी जो यह अर्थ हैसे घूम रहे हैं पूरी राश्यों पे घूम रहे हैं तो जैसे देखें यह कैसे पूराव है तो जो नंबर दिया इसमें आगयागी है तूसरी पहली पहली के सामने है क्योंने चानमबर यह पांच यह जब यह नमबर के सामने आई यह दो नमबर यह नम रही है गूम के तहां पहुंची यह तीन नमबर के सामने पहुंची तो लगन यहां तीन नमबर हो जाएगी तो ऐसे चुखी अर्थ गूम रही है तो अटमेटिक जो पूरब दिशा में जो भी राशी आएगी वही उस व्यक्ति की लगन होगी वही उस व्यक्ति की क्या होगी लगन होगी यह ध्यां देना अम्मालिया और बारा लगन है दिन रात मिला कि 24 घंटे लगन हो गए लगन कितने हो गए दो लेकिन कोई भी लगन कोई भी राशी दो घंटे होती ही नहीं सब राशी आलग अलग है लेकिन उसकी जरूरत आपको कभी नहीं पड़ेगी लिख दे लेंगे लेंगे कितने गांटे में क्या रहेगा और लेके लिए नहीं पड़ेगी लेकिन इल्लाग दो घंटे आपके अब जो पॉइंट बतारें उसको समझे अब माली कि कि अगर छे बजे सबेरे दो नंबर है तो आठ बजे सेम डेट में सेम जगे यानि सेम प्लेस पर लेकिन टाइम कित की आगे आगे चलता है ना अब तीन नंबर यह आगे लक्न लत्न टीन नंबर हो गई तो यह पता चले लगए जार पांच छे 78 9 10 11 12 12 को गीट की हिए सबसे इंपॉर्टेंट कॉइंट है यही स्कुण्णी में लगन होगी और ऐसा ना यह आपकी कुण्ली में आपको जेही देखेंगे हमेशा इसी को लगनत ने ही पूर्व धिशा है यही प्यद्व धिशा है ठिर पैस्ड साय उडिशल डिशत यह उट नहीं यह आपको धान देना है लेकिन इसके अंदर जो नमबर है वह हर व्यक्ति के अलग-अलग होते चले जाएंगे सेम भी हो सकते हैं अब कुछ चीज और बगल जाएंगी वहां पर तो यहां पर बारा तक नमबर आ सकते हैं एक से लेटर बारा तक वही जो नमबर आएगा वही वहां उस वैक्ति की लगन होगी और पुर्डली में सबसे इंप्पर्टेंट चीज क्या है लगन बस आप लगन सबसे इंप्पर्टेंट चीज Tä pied a.व नमें सबसे तेखाते हैं जहाँए कैसे आप लोग बतायेंगे इसका अनसर कि कौन सी लगन हो रही है क्या हो रही है बताएंगे आप यहां पर देखे मैंने का तीन चीज़े चाहिए तो नाम हो गया वो तो आप भरे लेंगे तिथी तिथी मलें डेट आप बर्थ तो यहां डेट आप बर्थ आप डालेंगे उस वेक्ति की जिसको जो आपसे अपनी हैं यहां दालिए कि चाहिए वो शहर का वो चाहर सकते हैं यहां पर पीड कर सकते हैं आप देखें जैसे यह चैंदरफ़काजी अपनी सब कुछ कंडिशन दे रहे हैं तो चलिए इस कुंडली में बताइए लगन कौन सी हो गई इस कुंडली में लगन सींग लगने देखें यह पहले हाउस में लिखा है न यह जो पहले यह पर्था माउस यही है तो यहीं सिंग लगन पांच नमबर लिखा है इनकी कुंडली देखते हैं चंद प्रकाजी इनों ने अपनी डेट बढ़त भीजी है जीरो चैनि जुलाई 1999 समय है इनका शांपू पांच बज़े यानि 17 बज़े आप डाल देगे और वहां सांप कर लेंग अपने आप आजएगा और यह नैनी ताल में पैदा हुए है नैनी ताल बहुत अच्छी जगे है बहुत अच्छी जगे से होंगे मीदे की यह अच्छे आद में होंगे न को इनकी कौन सी लगन हो गई सब लोग बताई एं जी स्कौर्पीय बहुत सही लख जी स्कौर्पीय हो गई अभी ब्रशिक बोलिये एक ही बात आएगी सही है सभी लोग सही आंसर दे रहें ब्रशीट यह फरस्ट है अब यहां केवल आठ नंबर आ गया आठ नंबर आगया त इनकी ब्रेशिट अभी और कुछ नहीं बताना है लग नम आपको बता रहें बस तो सत्रा इरश्मी शर्मा जी की डाले सत्रा ग्यारा उन्निस वठानबे इनका टाइम है दस बच के पच्चेस पीम दस बच कर पच्चेस पीम पीम अला शाम हो गया तो यहां शाम कर लीजे औ में यह पैदा हुई अपने आप आजाएंगी अब इनकी लगने कौन सी हो जायगी करक लगने करक लगन ने दिया है उनका भी डाल के देख लेते कुमार एंशुमन जी ने भी दिया है मेरी कुड़ी नहीं बनी है गुरू जी कुड़ी बना के क्या करेंगे पहले के समय में यह विवस्था नहीं थी इसलिए नहीं पंड़ी नहीं सवारी सब्सक्राइब बन आप डालिये निकाली और नहीं बने तो आप अपनी कुंडली एक बार नेकाली एपका जीवन सुनाल जाएगा इसा कुछ नहीं होता है तो देखे कुमार अंशुमंजी कि ए तेरह नॉउमबर निस सो बयासी उनने सो बयासी और टाइम है इनका सुबह का 10-15 बता रहे हैं तो देखिए 10 बचके 15 मिनट क्या हो गया प्राता और प्लेस इन्होंने क्या लिखा अलहाबाद खेक है अलहाबाद अपने आप आगे उत्तर प्रदेश अलहाबाद प्लिक कर दिया इनकी कौन सी लगन हो गई इनकी कौन सी लगन हो गई पोल लगन कौन सी होती है घनु लगन है इनकी कुंडली में है ठीक है मंगल के प्रभाव को बढ़ाईए नहीं तो दिक्कत हो जाएगी आपको इनकी का है कि आपको बढ़ाईए गुरू आपकी इनरजी आपको बहुत मिलेगी और 현heim इसका है हाँ, बताईए, लिखे प्रत्युस पांडे जी अपना लिखिए, हम बता देते, बताना क्या कुंडी बताए नहीं चाह रहे हैं, यह आप खुदी अपने बारे में बताएंगे, हम तो भस देखना आपको बता रहे हैं, मेन धनू लगने, तो आप ने देखा, इत्थी सारी क तो प्रतिव्च जी ने लिखाये 10 सितंबर 1909 चलिए लिख देते हैं प्रतिवच जी का दस सेतंबर 09 के और क्या टाइम दिया ईन्होंने प्रतिवच ने 7 साथ बजे कांपुर सुभे का देखे सब्सब्साद्मितफने 10-7-30 और कांपुर that कानपूर उड़ीशा में भी है कानपूर उड़िसा उड़िये उप्र छ॑ं patients utiliz고 हुए के एक ठीके तो पाएं अने हैं लेकिन brands तो इसी प्रकार से हम लोग क्या कर सकते हैं लगन यहां से निकाल सकते हैं अब आते हैं इसको बस आज के लिए इतना ही काफी नेक्स्ट बात करेंगे आप ही लोग कुंडली लेंगे सबसे पहले फार्मूला सीखते जाएं हम देखें क्या करेंगे आप अपनी खुद देखें इक नजर कहां पर डाल डाल चन्emb यह जीरोपाँच-पंद्रा शाम को है और्नका मतुरा मतुरा किशंची की नगरी है जैसे किशन जी टेड़े है वो इसे यह ना टेड़े हो देखें जो किशन जी की लगने वही आपकी भी लगना है क्रिश्न भगवान की लगने कौन सी थी हाँ शीवम जी इसी में इस काल भी होता है अभी हम दिखा देंगे प्रशासा आउरा- के लिए खी जो फी वो कॉन सी थी वो थी ब्रशब लगना और इनकी देखें मद्रवाएं में पैदा हुए घाथी है किस्टी कि वह नहीं हो जो यहां पर आएगा वही लगन अब इंपॉर्व दिशा में निशित समय और निशित इस्थान पर जो पूर्व दिशा में जो यहां पर क्या आएगा राशी आएगी उदित होगी वही स्वेक्टी की लगनों अब पूरी कुंडली में मैं पूरी कुंडली के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है तब पूरी कुंडली में वैसे लिए सबसे जजादा इंपॉर्टेंट क्या है लगन पूरी कुंडली में सबसे जागा इंपॉर्टेंट क्या है लग जो यह मैं नमबर आपको दिखा रहा था ना यही आप है लग मतलब आप है आप से हैं आपके सामने कोई कुंडली लेकर आया और कहें मैं ऐसा हूँ मैं वैसा हूँ और आप उसकी बात को जैसा भी है आप यह हैं आप सबसे इंपॉर्डिशन होती है जिस राशी में सूर्य बैठने होते हैं उसको हम लोग कहते हैं सूर्य लगन यह सूर्य लगन हो गई यह दूसरे नंबर की प्रायर्टी है पहले नंबर में हमेशा ही लगन को देखना चाहिए दूसरे नंबर में सूर्य सूर्य क्या है नैचुरल आत्म कारक है आत्म कारक आत्म कारक क्या मतलब सब लोग समझ रहे होंगे वेदेने या तुमारे आत्मा कैसी है जो इस कान को करने की गवाही नहीं दे रही है तो आप सूरिय देख लिए कि अच्छे हैं कि बुरे हैं आप समझ जाएंगे उसकी आत्मा अच्छी है कि बूरी कुछ लोग बहुत अच्छे काम करते हैं तो आप सूरेग की बात कर रहें उन की हरकतों की बात कर रहें कुछ लोगी सोच बहुत गंदी होती है आप डेखे गर सूरी की स्थिती सूरी बता देगा आपको कि वह वेक्ति कैसा है उसकी आत्मा कैसी है यह नचुरल आत्मतारaches है सूरी ठीक है तीसरे नमबर पे आप डेखे कि चंडरलो सब्सक्राइब चैतन मन जो आपके मन को कंट्रोल करेगा और चैतन मन कि सब्सक्राइब यह मन यह तीन चीज़े बहुत इंपॉर्टेंट इन तीनों में अगर आप प्राइरिटी की बात करते हैं कि बात करते हैं प्राखमिक्ता तो प्राखमिक्ता सबसे ज्यादा किसको दी जाएगी लगन को फास्ट सूर्य लगन को और ठाड चंड्र लंगन को यह आपको उस रहती के बारे में बनाद सब बाते तो बता ही देंगे आप को कई से पता चल गए आपके सामने को रहती आया और इन तीनों को आपने समझा आप उसके बारे में बहुत सारी बाते आप समझने लगें वो जरूरी नहीं कि जो वेक्टी वो बोल रहा है वो वैसा हो आप तो जोतिश है उसके बोलने की ज़रूरत नहीं है आपके सामने ये कुण्डली खुड गई बस वो बोले चाहना बोले फिर आप ही बोलो तो ये चीज़ा आप समझ लीए यहां पर लगन सबसे जाले आप तो सर अब यहां प्रेसर्ट की बात आ रहेंगे क्या है कि अपुछ बुरे शार कि सीुखित होगा जिसका मन खराब है मन कुछ लोग होते हैं ना बहुत अच्छे काम करते हैं लेकिन ना मन बहुत गडबल होता है आप देखें चंद्रमा की स्थिति वहां देखें मन कभी बहुत बहुत परशान हो जाएंगे बहुत अजीब अजीब बातें रखते हैं और डरेंगे तो खेर क्टि dem ANDREW की बहुत देखेंगे कि मिला करके उस व्यक्ति के आरे में आप और रॉक्ति के बारी में आप सुसाइल भी कर सकता है तो आप पहले उस व्यक्ति की चंडरमा की सिती सब देख लेंगे यह देखना कैसे वो सब बताएंगा उसकी चिता नहीं और अगर उस व्यक्ति का चंडरमा ज़्यादा खराब है तो आपने उसको कोई लिजेटी बात बता दी तो यह चीज आपको थोड़ा साउधानी बरतनी क्योंकि दिखिए आप तो त्रिकाल दरशी बनने जा रहे हैं यानि गूद वर्तमान और भर्मिशित तीनों आप देख सकते हैं इस जोतिस की सायता से इसलिए तो जोतिस को वेदों का चक्षू आप सब देख लेंगे यानि कि जितने भी लोग त्रिकाल दर्शी हुए आस तक आप सुनते होंगे इसका मतलब उन सब को जोतिस की नौलज थी लेकिन बहुत अच्छे लेवल की नौलज नहीं रखते थी लगन सूर लगन चनर लगन यह तीरा आप देखना जैसे जैसे माल लिया हमने यहां चार नमबर लेकिए तो सूर लगन बताईए आप लगन बताईए कौन सी हो गई इस रखती की मैंने यहां पर चार नमबर लेकिए करके लगन हो गई ठीक बहुत अच्छा करके लगन हो गई अब बस चार नमबर लिखा बाकिया आप खुदी भर नहीं कि पांच छे साथ आठ आठ नो दस ज्यारा बारा एक जो ती भर लिया आपने सूर यहां लिखते है चली सूर यहा सूर लगने कोँसी होगी सूर लगने कोई से दिला अब बहुत सारे लोग आशर नहीं दे रहे हैं लेकिन फिर भी प्रयास करें आथा आप जितना अंसर देंगे ना आप इतना मजे में सीखेंगे और ने कि जिसको जितना आता है ना उसको अतनी ही कोई प्रभाव नहीं होगा कोई प्रभाव नहीं होगा कोई प्रभाव नहीं होगा यह आप यह पहले देखना बंद कर दीजिए कल भी मैंने बताया कि राशी के साथ आपको लक्षद्र देखना होगा उसके बाद आप decision पर पहुंचेंगे कोई प्रभाव नहीं होगा अब थोड़ी थोड़ी बाते और आगे चलना है कि हाँ अब देखिए कि अब नास्तिक होगा नास्तिक कैसे हो जाएगा वाई अच्छी बात है नास्तिक हो और इंपॉर्टन वाट पी चलते हैं यह समझने के लिए आपको यह बाते समझना होगा एक चीज़ और देखिए अब जो मैं बता रहा हूं ना इसको आपको ध्यान रखना पड़िए इसके पीछे बहुत जादा लॉजिक हम नहीं दे पाएं यह लेकिन इन बातों को आपको ध्याएं करत ना हो एक होटी चर राशी चर राशी जिसको बोलते हैं मूवेबल साहिं चर चर कम लग चलना मूवेबल साहिए यह कौन कौन सी है पहली शौथी साटनी बसनी मतलब मेश कर्प तुला मकर यह बहुत इंपॉर्टन इसको नोट कर लिए उसके बाद होती है इस्थिर राशी स्थिर राशी इसरी इसरे शीत का मतलब को फिक्स्ट साई यह रहीムैंवोगा इस्ठिर है इसते रा शी यह रहाएं जो पांच आर्ट और से लृ इसे खोगे दू सौभाव राशी तू सौभाव राशी इसको बोलते हैं डूवल साइन डूबल करेक्टर दोनों के करेक्टर आते हैं मुव के भी और सिंट दूवल साइन दूवल साइन कौन सी हो जाएगी जो बच गए तीन छह नौ बारा मितुन कन्या धनों और नीम राशी मितुन कन्या नीम और धनों राशी यह चीज समझना हो गया यहां मैंने ले लिए चार नंबर ले लिए किसी भी भाव में जो एनरजी है वो एनरजी उसके लौड बताएगा यह भाव का जो लौड है वो जिससे जाकर के जुड़ जाएगा यही इसकी इनरजी उससे जाके जुड़ जाएगी अब यहां से थोड़ा थोड़ा स्टार्ट हो रहा है हमने बोला कि यह इसकी लगन हो गई कौन करक लगन हो गई लगन करकल हो गई इसका लौड कौन होगा इसका लौड होगा चंद्रमा क्योंकि करका स्वामी चंद्रमा है और भी जोड़ देते पांच छे साथ आठ नौँ दस ग्यारा बारा एक दो ती अब बात सुनिए यहां से देखें अगर कोई भी यहसे लगन का जो लौड होगा अगर वह वह बहुत इस्थर प्रकरती का होगा बहुत ज्यादा हो इधर उधर घूमना फिरना उसको गुमना फिरना तरीक अलग बाती हो गई अब वह वह एक जगे टिका रहेगा तो यह वह एक जगे टिक के काम करेगा यह तिका रहेगा बहुत ज्यादा इसको इधर उधर पिछड़ों कि उनको आने जाने में थोड़ी समस्या होती है वो इधर उधर नहीं जाना चाहते एक जंगे रुखना चाहते इस स्थिरता चाहते तो आप देखेगा उनके लगन का स्वामी जो भी होगा लॉड वो इन्ह सब्सक्राण करें और उसकी इंप और सूर्टी माली कि फिघ्र साइन में ऑ गया और चैंडरमा भी फिच्च साइन में आ गया तो ऐसा व्यक्ति जब तीनों ही फिच्च्ज्यसाइन में आ जाए तो उसकी आत्मा भी स्थिर होगी और तो यह स्तिती उनकी होगी यह स्तिती होगी अगर वो इस में आ जाए तो यह आपने आपने जादा बदलाव करने की श्तिती में नहीं रहें लेकिन उसका जो लगन लॉड है वह अगर फिक्स साइन में है चैनल लॉड भी फिक्स साइन में है तो उससे पूछो यार इतना गूमना जो गूमते हो कैसा रहे तारे यार मजबूरी है इसलिए गूमते हो अन्ना हमारा मन में वह आप देखेगा यही जीज़ होगी ऐसे भी हूट बहुत जिद्दी भी होते हैं इनमें अथौरिटेटिव यानि उन्होंने कह दिया जो हमने कह दिया वही अब होगा उसके आगे हम कुछ नहीं सुन्ते हैं उसके आगे हम कुछ नहीं सुने हैं जो इन्होंने कह दिया वही यह माना जाएगा तो यह बात थोड़ा और ध्यान देने हैं आपको यह बहुत क्या होते हैं थोड़े जिद्धी टाइप की आजाते हैं अगर ऐसे व्यक्ति है कि अपकी कुण्ड़ी में क्या है क्रिश्णा फूरी क्रिश्णा फान्डे जी कि आपका लगने इस इस्थिन लाशी में है बताईए कि अई स्तिय आपके साथ है क्या जैसे मैं बढ़ा रहा है अगर यह पीर है तो अच्सी बात है लेकिन अगर लगने हैं तब आपके मैं बताऊंगा आप अपनी कुंडली चेक करिए वैसा होगा और किसी की कुंडली जो लोग देख पा रहे हैं अपनी कुंडली सामने रखिए और देखिए जो भी यहां पे जो भी नमबर लिखा है लालिना उसका लॉड अगर इनी में आ रहा है तो पॉंच आठ ग्यारा फि जो चीजे बताई जाएंगे बहुत प्रैक्टिकल बेस्ट होगा अचा आपके साथ भी है साथ बहुत बढ़े हैं मोखेश जी तो सही है यहां गलत होने के चांसे कुछ भी हो सकता है लेकिन आप जरूसकी परिस्तिक्यों को समझे अब हमसे हमने को कुछ बात बताएंगे थे आपको अब मैंने में कभी एक cat भान उनए कंगे अच्छा और बुरे को बियमाने मेंक ऊलई कभी कभी इस आगए अच्छा एभाएभी नेए बताएा रही कहीं रूकना पहुता आउर ये मूफमगना अच्छा होता है लेकिन जहां मूव करने की स्थितियां आ रही है और अगर ऐसी कंडिशन वहां पर बनी हुई है तो उस व्यक्ति को उस परसन को क्या होगा साथ लगन में क्या है साथ लगन में मलक्तुला स्वामी शुक्र होगा मेरे में गुरू आपने बोल रही है मेरा लगन और चंद्रमा दूसों भावगा भी बताते हैं बटा रहे हैं दोनों बताते हैं करोना के लिए अच्छा फिजड़ो जाए अईसे नहीं होगा करकलगन का लौड़ चंद्रमा है तो यह फिजड हुआ यह भाई ललिजी मैं ये बात नहीं कह रहा हूं चंद्रमा कहां आया माली जो चंद्रमा यहां आ रहे दो नंबर में अब देखिए वो किस राशी यह बात कही जा रही है किस राशी में आए इसका लॉड अगर दूसरी पांच नंबर में आ जाए यह आठ नंबर में आ जाए यह ज्यारा नंबर में आ जाए तो यह हो गया फिर साहिए समझ में आला ले जी आपको आप बता रहे हैं आप बता रहे हैं आप बता रहे हैं तो तुल्ए का लॉड कौन हुआ शुकुर हुआ अब शुक्र देखी क्या इन नंबर में है क्या तो अगर है तो यह आपने भी स्थितियां हो सकती है वह सकता है जो बच्चे हो अभी इनकी उम्र कम हो उन्हें अभी एक्सपीरियंस उन्हों ने अपने जीवन का नहीं लिया क्योंकि भई बच्चों में एनर्जी भी तो होती है ना फड़ा घुमने उन्हें की आदत होती देश काल पाथ वारा हमेर का कॉंसेट अब एक बच्चा है उस बच्चे में तो वाकई एनर्जी हो कि तो उसको घुमना फिरना सबको थोड़ा पसंद होता है लेकिन जितना थो अब एक वही थोड़े से आप हम लोग की उमर में चले हैं और हम लोग से बोले कि भाई यहां चलना है समान पैक करो फिर ट्रेन पे लेके जाओ या जो है एरपोर्ट पे जाओ वहां लगाओ फिर वहां से उतरो वहां से गाड़ी करो अंदर ही अंदर लगता लेकिन एक तो हम अंदर की बात आपकी बता रहे हैं ठीक है समझ में बात नहीं को बात कि हम क्या कहना चाहते अब आते हैं देश कालपात लेना बहुत जरूरी है एक्दम सही बोल ला है हरे किष्ण जी आपका नाम आ रहा है हरे किष्ण हरे किष्ण और सही आप बोल लहा है कि कैसे पता चला आप देखें अगर सूर भी मालिक है यहां पर बैट जाए आठ नमबर बे आगया सूर तो फिक्स हो गया अच्छा आपका सूर फिक्स याप यह कहां चाहिए चली अच्छी बात है अब समझने आज़े चैन्डरमा की चैनलों हमने यहां लेगे लगने चैन्डरमा यहां अच्छा लगनों दोनों यहां फिक्स जोग है तो इस वेक्ति कि यह प्रॉब्लम अब दिरे बास सुनिए घर में बढ़े बुज़ड होते हैं जाकि आप ना अब चीजों को आप रवकर ना चालD on करें जब तक चीज़ आप उबज़र्व नहीं करेंगी जित और गड़ड़nah करने की चीजह प्रश्व्यक्ति कि मैं कुंड़ी देख था कुछ समय पहले उनका लगन लॉड सिंग राशी देखा सिंग राशी यहां था सिंग राशी ने था तो एक बात और सुनिए लगन लॉड यही तीन में लगन होगा जिस राशी में बैठ जाते हैं तो उस राशी से सम्मझित जो आकरती होती जो चीजें होती है उनके साथ वह आपको दिखाई देगी उनसे उनका क्योंकि लगने लगने खुद है जिस राशी में बैठ जाएंगे वह वहां जाकी जुड़ जाएंगे जाएंगे तो इस राशी हो गए ना जैखिए अगर हमने कहा मालेजे एक इसांपल इसी के लिए पर इनका चत्रवा यहां पड़ा गए तो इस राशी में होगे वह जिस राशी के साथ हमारा वह लगनेक्ट होगा जुड़ेगा तो उनकी चीजे ना जैसे यहां पर जो जुड़ा हो सिंग से जुड़ा से तो सिंग का नाम क्या है शेर है ना शेर अब यह इमेजिन आप करिए तुला मलब तराजू ब्रशा मतलब बैल अच्छा कोई ब जैसे जो आकरतियां होती है राशी कि मैंने का था बहुत इंपॉर्टेंट है उन आकरतियों को आप नेट से देखे वरना मैं भी आपको कुछ पिच्छे भीजूँगा उससे आप देखेंगे तो पढ़ना अब स्टार्ट हुआ है अब तो स्टार्ट हुआ है अभी तक त इस राशी से कनेक्ट होगा वो राशी की चीज ना आपको दिखाई अपनी लाइफ में जरूर देगी लेकि हो सकता है आपने अभी तक अब्सर्व ना किया हो इसको यह अब्सर्वेशन की चीज है मैंने ऐसी कुंडली में उनकी देख रहा था मैंने तक शेर का आपके जी अब अगर लगन इस्तिर हो लेकिन लगन पती चर राशी में बैढ़िया यह पती होती मुझे कुछ दोड़ा कम समझ में आता है चंद्र प्रकाश जी मैं यह कह रहा हूँ कि जो लगन है लगन लगन का लॉड की बात मैं कर रहा हूँ यानि उद्र जो पती आप कह रहें शादिशी को कह लेंगे जैसे लगनेश यानि चाह नंबर का स्वामिक चंद्रमा जो है मैं उसकी बात कर रहा हूँ कहां गया यह चरभी हो सकता है इसके लगन की जो एनरजी है वो इसका राशी बताएगा हमारे खाल में चंद प्रकाजी आप समझ गए तो लगने का क्या प्रभाव होगा लगने का लगने का प्रभाव बता रहें पहले आप उसके लगने की राशी जो मैं समझा रहा हूं पहले आप उसको पकड़िए वरना आपके कोश्चन ही समझ में नहीं आएंगे आपको बहुत इत्मिनान से इस दिमाग से समझने कोशिस करिए अपने मन को और क्या सूल को स्थिर राशी में लेके आईए वन्ना आप परशान हो जाएंगे सब का सब लोग उंड़ी आपनी निकाल के देखिए को दिक्कत नहीं है अब देखिए हम क्या लगने कि सिंग र अरुक से उनके बलकि बाबा दादा के समय एक शेरा वाली टश्वीर है जिसमें दुरगा मां शेर विराज माने हमारा कोई दिन नहीं होता है तो मैं उसको ना देखो और वह बाबा दादा के समाने का एक बहुत बड़ा फोटोप्रेंग इंगिन के आरतधा उनक्या रिख पहली बात मैं यह कह रहा हूं अच्छा अच्छा तो अभी जैसे आप शुभम जी बता रहे हैं और तुला राशी में बैठते हैं तो भाई तुला राशी कहां हो गई कि चर राशी में हो गई नहीं उसका भी नंबर आ रहा है परशान है चर आधी तो फिर शायं की बात करें यह सब और लगन या सूर्व चलना लेकिन सबसे कौन होगा लागन सबसे इंपोर्टंट फर्स पर्टी अगर हो इसी इस स्थिर राशी में आजाए तो ऐसा वेक्ति इस्थिर हो जाता है तो अगर चंड्रमा भी है तो उसका मन भी स्थिर होगा उसको हिलाना डोलाना है थोड़ा सा आसा हिलाना भारी भार कम नहीं होगा वह काम बहुत जल्दी-जल्दी नहीं परिवर्टिक कर पाएगा वह एक की ऐसी और खुन ली थी तो उन्होंने बताया कि मैं जहां से जॉब कर रहे हैं तो 15 साल मुझे एक ही जॉब में होगा मैं प्राइबेट जॉब है 15 साल से में कर रहे हूं मैंने पास बहुत ऑप्शन है मन ही नहीं करता है यॉप चेंज कर रहे हैं और कि जो ऑफर आया वहां से डबल सेर्वरी का भी आ है फिर भी मैंने चेंज नहीं किया देखित तो ऐसा वक्ति हिलाए नहीं गया तो यह भी जिद्धी किस्म के हो जाएंगे देश काल पात्र बुड़ापे में बड़ा एज जब चलती है प्रक्तिव ऐसे होता है और उनमें लगन सुर्ण चंद इस्थिर राशी में है तो आप देखिए न वह ऐसे विजड हो जाएंगे जो हमने कहा वहीं साही होगा वन्ना उगु तो पहले मैं स्थिर की बात कर रहा है तो ऐसे वेक्ति न थोड़े से जिद्धी भी हो जाते हैं अगर यह स्थित्य आजाए अब आप लोग की हरकत दें करके आपको समझ में आने लगेगा अब चले बहुत लोग इसका पूछ रहें अब इसमें और उपाटे को जोजे बत पैर उठाएगा वहीं ड्रामा चालू कर देगा क्यों इस तर राशी में बैठाए जित्ती है जब तक को चीज उसको मिल नहीं जाएगी हिलाए हिलेगा आप समझ लिएगा जित्ती हिमों चीजिए उसकी इसकी बहुत सारे बच्चे इसे होते हैं तो यह सब चीजे अब आ फिर अपने आपको बहुत जल्दी-जल्दी क्या कर लेंगे चेंज करने की कोशिस कड़ें जैसे उनको घूमना इधर जाना यहां बैठी जैसे छोटा बच्चे की बात करें ते एक चोटा बच्चा है कि कि वह आपने जगे बैठा है फिर उठके हो दूसरी जगे चला गय लेकिन उसका गूमने का मन बहुत रहे इधार उदर जाने का वो सकता ऐसे लोग पिक करके जॉब भी नहीं कर पाते हैं तो अगर यहां पर क्या हो जाए कि अब आपको आंसर आगया होगा चंद्रप्रकाश जी कि अगर ऐसा है कि लगना लौड चर राशी में हैं तो आप देखेंगे कि ऐसी चीज वहां पर जरूर होती आपको नजर आएगी क्या आपके साथ ऐसा है आपके साथ ऐसा है चंद्रप्रकाश जी अच्छा बिस वहां में आ रहें अच्छा बिस वहां में बतारे बतारे जिसका भी चर राशी में तो आप देखेंगे वहां पर यह चीज बनेंगी तो चर राशी में व्यक्ति क्या होता है बहुत जल्दी आप उसको समझाएंगे ना तो वह समझ भी बहुत जल्दी जाएगा अगर आपने बच्चे को अपने डाट दिया और बच्चा ना उस पाद को पकल के बैट गया हमारी पेटी में ऐसा ही है हमारी बेटी का जो लगना लौट है वो सब मुवेवल में कि कभी-कभार उसको डाट देते हैं ऐसे कि मेरा प्रिप्ट में तुम्हें ज़्यादा डाटता नहीं यह सब मैं बताऊं का अपादूना तो मैं डाट देता हूं मुश्किल से पांच मिनट ही पस इदाद रहेगी अपने आप लेक्स हो जाएगी तो यह अब हम से कोई पूछे चरवाला अचाहे कि इसका कोई मुझे दोनों कीजे अच्छी है आप समय देखिए देश खाल पातर लगाई है अब लोग दूसरा वाली बात पूछ रहे हैं दूसरा में यह दोनों करेक्टर आपको नहीं है तभी कुछ ऑथर्स इस्पेशली मैंने सुलेशन मिश्रा में यह बाद पढ़ी लगुपराश्री में यह लिखा है कि डूएल साइन वाला सबसे अच्छा होता है वो हर स्तिती में अपने आपको